दोस्तों हम अक्सर बर्मुडा ट्रैंगल के बारे में सुनते हैं और हमें ऐसा लगता है कि आखिर इसका रहस्य क्या है scientific language में हम जब इसके बारे में पढ़ते हैं तो हमें अच्छे से समझ में नहीं आता लेकिन अगर simple language में अगर कोई बताएगा तो कितना अच्छा होगा तो चलिए आज हम जानेंगे बर्मुडा ट्रैंगल के history और mystery के बारे में simple language में तो आखिर क्या है बर्मुडा ट्रैंगल Atlantic सागर में 5 lakh square kilometer का एक हिस्सा बर्मुडा ट्रैंगल कहलाता है इसे बर्मुडा ट्रैंगल इसलिए कहते है क्योंकि इसका अकार ट्रैंगल की तरह है हाला कि इस बात का कोई भी solid proof नहीं है लेकिन आश्च्छरी की बात ये है कि पिछले 100 years में इसमें 75 planes और 100 से जादा छोटे वड़े जहाज समा चुके है और 1000 से जादा लोगों की मोध हो चुकी है इसी वज़े से ये एक mystery यानि रहस्य बना हुआ है इसे devil ट्रैंगल भी कहते है बर्मुडा ट्रैंगल नौर्थ अट्लैंटिक ओशन में स्थित ब्रिटेन का overseas area यानि प्रवासी क्षेतर है ये United Nation of America के Eastern Seashore पर Miami से 1770 किलोमेटर और Florida के South Direction में 1350 किलोमेटर यानि 840 माइल की दूरी पर है कहा जाता है कि सबसे पहले इसकी खोज कोलम बसने की थी उन्होंने अपने generals में इसके बारे में लिखा था कि ये एक रास्ता है जो aliens के base तक जाता है तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आखिर क्यों गायब हो जाते हैं यापे जहास इस जगे पे जहासों के गायब होने के कारणों पर कई research और study हुई लेकिन अभी तक clear reason का पता नहीं चला हाला कि जहासों के गायब होने को लेकर scientist मोसम यानि climate को इसका जिम्मेदार बताते हैं triangle के आसपास के मोसम पर research करके scientist ने ये पता लगाया कि इस triangle के उपर खतरनाख हवाई चलती है और इसकी speed 170 mile per hour रहती है जग कोई जहास हवा के चपेट में आ जाता है तो अपना balance खो बैठता है जिस reason से उसका accident हो जाता है scientist का ये भी कहना है कि बर्मुडा triangle में heavy चीजों को अपनी और खीच लेने की ताकत बादलों की hexagonal shape की वज़े से आती है ये बादल air bomb बनाते हैं यानि हवा में bomb blast जैसे ताकत पैदा करते हैं इनके साथ 170 mile यानि 273 km per hour की रफतार वाली हवाई होती है और ये हवाई और बादल आपस में मिलकर जब जहाज को टकराते हैं तब उन्हें खीच कर समुद्र के अंदर ले जाते हैं तो दोस्तों ये था scientific reason बर्मुडा triangle के रहस्ये का तो दोस्तों कैसा लगा आज का वीडियो अगले वीडियो में मैं आपसे मिलूंगी ऐसी एक और जानकारी के साथ तब तक अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तेंक्यू